हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं indrapal और मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के शॉर्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपनी प्रीमियम woodmart theme के plugins को कैसे जो है अपडेट कर सकते हैं अगर अपडेट अवेलेबल दिखा रहा है तो। जैसे कि दोस्तों बहुत लोगों को नहीं पता है कि वो अपनी Premium Plugins को जो है कैसे अपडेट करें। जब भी वो अपडेट करते हैं तो उनको कुछ ना कुछ एरर रिसीव होता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एक सही तरीका जिसकी मदद से आप जो है अपने प्रीमियम थीम की plugins या फिर एक्सटेंशन को बड़ी ही आसानी से अपडेट कर सकते हैं नए वर्जन में। तो इस वीडियो को जो है लास्ट तक देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों अपनी प्रीमियम WordPress Theme के plugins या फिर एक्सटेंशन को अपडेट करने के लिए चलिए चलते हैं वेबसाइट के एडमिन पैनल में। तो जैसे कि दोस्तों हम अपनी वेबसाइट के एडमिन पैनल में आ चुके हैं। यहाँ पे दोस्तों आपको लेफ्ट हैंड साइड से plugins पे क्लिक करना है। तो दोस्तों plugin पेज पे आने के बाद आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है। जैसे कि आप दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो प्रीमियम plugin है स्लाइडर रेवोल्यूशन और उसके साथ जो है W P bakery page builder, दोनों के यहाँ पे दोस्तों जो है अपडेट दिखाई दे रहा है, जो कि लेटेस्ट वर्जन यहाँ पर अवेलेबल है। तो अगर दोस्तों मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर जो है अपडेट बटन पर क्लिक करता हूँ इन plugins को अपडेट करने के लिए, तो देखिए कि यहाँ पर क्या होता है। तो जैसे कि दोस्तों हमारी जो है plugins जो है अपडेट हो रही हैं। तो यहाँ पर जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं एक एरर आ चुका है जिसमें दोस्तों बताया जा रहा है अपडेट फेल। मतलब दोस्तों अगर आप डायरेक्टली यहाँ से अपनी plugins या फिर एक्सटेंशन को जो है अपडेट करेंगे जो कि आपके थीम के साथ प्रीमियम एडॉन्स आते हैं, तो कुछ इस तरह का एरर शो करेगा। तो दोस्तों कैसे आप जो है इनको अपडेट करेंगे, तो उसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पे टॉप में जाना है। जैसे कि दोस्तों अगर आप यहाँ पे टॉप में जाएंगे तो आपको यहाँ पे मिडल एक ऑप्शन मिल जाएगा जिसमें लिखा हुआ बिगिन अपडेटिंग plugins, इस पर आपको क्लिक करना है। जो भी आपकी दोस्तों प्रीमियम थीम की plugins या फिर एक्सटेंशन अपडेट के लिए अवेलेबल है वो आपके यहाँ पे शो करेंगे, उनको सिंपली आपको सेलेक्ट कर लेना है। और अभी दोस्तों आपको यहाँ पे अपडेट सेलेक्ट करके अप्लाई चेंजेस पे क्लिक कर देना है। यहाँ से दोस्तों जो भी आपके प्रीमियम थीम के plugins या फिर एक्सटेंशन है वो ईजिली अपडेट हो जाएंगे। जैसे कि दोस्तों आप हमारे केस में देख सकते हैं जो हमारे प्रीमियम एक्सटेंशन थे, मतलब जो हमारी Premium Plugins थी, वो बड़ी ही आसानी से यहाँ पे जो है बिना किसी एरर के अपडेट हो चुके हैं। अभी दोस्तों मैं अगर यहाँ पे जो है रिटर्न टू plugin पेज पे क्लिक करता हूँ तो मेरा यहाँ पे जो है अपडेट के लिए नहीं दिखाएगा। अगर मैं दोस्तों यहाँ पे ये plugins पे फिर से क्लिक करता हूँ और मैं नीचे स्क्रॉल करके आपको दिखाता हूँ तो यहाँ से जो है अपडेट का एरर जा चुका है। तो दोस्तों कुछ इस तरह से आप भी अपनी वेबसाइट के प्रीमियम थीम्स के plugins या फिर एक्सटेंशन को बड़ी ही आसानी से अपडेट कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपका कुछ सुझाव या फिर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो मेरे चैनल को जरूर Subscribe कीजिए, बिकॉज इस तरह के वीडियोज़ मैं हमेशा आपके लिए लाता रहता हूँ। तो आज के लिए इतना ही। Thank you for watching.